आईजक न्यूटन अचानक से टाइम मसिन के इस्तमल करके हमारी आज की दुनिया में बापस आ जाएं तो वो हमारी आज की दुनिया को देखकर काफी ज़्यादा हैरान हो जाएंगे वो पाएंगे कि जिन फिजिकल तेयोरिस को नोने डवलप किया था वो अब पहले से भी औ स्वेजलेंड में मौझूद एक काफी बड़ा पार्टिकल एक्सिलेरेटर हमारे ब्रह्माइंड के नियमों से परता उठा रहा है वो इस बात को रियलाइज करेंगे कि कैसे उनके द्वारा दिया गया ग्रेविटेशन का कंसेप्ट अधूरा था आइंस्टीन की रिलेटि जिन फिजिक्स को डबल अप करने में उन्होंने अपना पूरा लाइफ स्पैन इस बेंड किया वो फिजिक्स अभी भी अधूरी है फिजिक्स में ऐसे कई सारे अनसुल्य सवाल है जिनके बारे में अभी तक कोई भी नहीं जान पाया उधारन के लिए डार्क मैटर और डा नहीं खुशिस करेंगे कि आखिर कौन सी बिगेस्ट अनसॉल्ट प्रॉडलम है जिनके आंसर अभी तक हमारे पास नहीं है तो यहां पर हम टोटल सेवन कोईसंस को कंसीडर करेंगे और उनके बारे में तोड़ा सा डिसकसन भी करेंगे कि आखिर क्यों वो कोईसंस हमारे ल अगर आप एक फिजेक्स का इस्टूडेंट हो तो आपको यह लगता होगा कि आप इसका अंसर जानते हो एंड हां हम यह बात जानते हैं कि मैटर एटम से मिलकर बना हुआ होता है और इन सब एटमिक पार्टिकल से भी चोटे पार्टिकल्स उनके अंदर एक्जिस्ट करते हैं जैसे कि कॉर्क्स अब क्या कॉर्क्स अभी चोटे पार्टिकल्स एक्जिस्ट करते हैं या फिर यही सबसे फंडमेंटल पार्टिकल्स हैं खेर इन सब के बारे में हमारे पास पार्टिकल्स में एक मॉडल है जिसको हम कहते हैं स्टेंडर्ड मॉडल और पार्टिकल्स जो कि सब atomic particles के बीच की interaction को काफी अच्छे से explain करता है और इस standard model में जिस last particle को कोजा गया था वो था Higgs boson पट कुछ वेग्यानों को कमानना है कि हमारा standard model सभी चीज़ों को explain नहीं करता ये इस बात को explain नहीं करता कि Higgs boson के पास mass क्यों exist करता है और नहीं इस बात को explain करता है कि Higgs boson के पास उतना mass क्यों है क्योंकि theory से predict करती है कि Higgs boson का mass काफी ज़्यादा होना चाहिए बट actual में उसका mass predicted mass से काफी ज़्यादा कम है In fact predicted mass से उनका actual mass कई हजारों गुना कम है और इसी के साथ ही साथ matter के साथ कई सारी mystery जुड़ी होई है जिनके बारे में अभी तक हम unknown है तो actual में हमको नहीं पता कि आकर fundamentally matter कि से मिलकर बना होता है Now हमारा दूसरा unanswered question है कि आकर gravity इतनी अजीब गरीब क्यों है Why is gravity so weird? हम सब जितना gravitational force को जानते हैं उतना हम किसी और force के बारे में नहीं जानते Gravity ही वो force है जो कि हम सब को इस दर्थी पर बांद कर रखती है और Einstein की theory of general relativity हमको gravity का mathematical formulation देती है Mathematical formulation के साथ वो वाले bench donated by? वो ये नहीं से और ये सुनिता वर्वाद चले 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 है और ये donated by? वो हमको इस डिस्क्राइब करती है कि कैसे space time work करता है कैसे space अपने आपको band करता है लेकिन gravity वाकि के तीन fundamental forces के comparison में लाकों गुना weak है पर भले ही gravity काफी weak force क्यों ना हो लेकिन हमारे वेग गैने को के लिए gravity के concept को पूरी तरह से समझना अभी बाकी है हम सब gravity के quantum version को डूढना चाहते है और यही वो reason है तोकि gravity को काफी weird बनाता है साथी साथ gravity बाके के forces के comparison में weak क्यों है इस सवाल को जानने का भी hope हमारे मन में बना हुआ है ऐसा हो सकता है कि यहां पर universe में कुछ extra dimensions मुझूद हो जिनके दोरा gravity हमारे three dimensional space से कोई extra dimensional space पर leak कर रही हो जिसके कारण हमको gravity एक काफी weak force के form में नजर आ रही हो पर कि सच में gravity three dimension से invisible extra dimension में जा रही है इसका जवाब हमारे पास नहीं है इसी के साथी साथ Albert Einstein ने भी gravity के concept को काफी अच्छे से define किया अगर आप Albert Einstein उनके work